नमस्कार मित्रों, मैं doctor Anand Jayant Kale, consultant plastic surgeon और डायरेक्टर LakeCity Hospital, फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ। हम हमारी एक सीरीज़ बना रहे हैं जिसमें हम बहुत कॉमनली पूछे जाने वाले सवालों के जवाब ढूंढ रहे हैं। आज एक सवाल जो बहुत लोगों ने पूछा है कि tell us about InMode embrace RF machine, इससे क्या होता है और body tight, face tight, neck tight और accutite क्या होता है और उसका इस मशीन से क्या रिलेशन है। इनमोड एक कंपनी है जिसने embrace RF करके एक एस्थेटिक प्लेटफॉर्म डेवलप किया है जो रेडियो फ्रीक्वेंसी का इस्तेमाल करके लाइपोसक्शन के तरीके से या बिना लाइपोसक्शन के तरीके से चेहरे को, गर्दन को, शरीर के बाकी हिस्सों को सुधारने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको हम लोग रेडियो फ्रीक्वेंसी असिस्टेड लाइपोसक्शन या रेडियो फ्रीक्वेंसी रिजुविनेशन भी कहते हैं। अब इसमें चार तरह के प्रोब्स होते हैं जिनका इस्तेमाल करके हम शरीर के अलग-अलग हिस्सों को ट्रीट करते हैं। ये बहुत पॉपुलर ट्रीटमेंट है आज के समय में, विदेशों में इस ट्रीटमेंट की धूम है, हमारे देश में भी इसके अब कुछ मशीन्स जो हैं इंस्टॉल हो गए हैं। सेंट्रल इंडिया का जो पहला embrace RF प्लेटफॉर्म है वो LakeCity Hospital के पास है और इससे हम लोग रूटीनली बहुत सारे पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे हैं। BODY TITE शरीर के बाकी हिस्सों के लिए होता है, जैसे कि छाती के हिस्से जिसमें हम गायनेकोमेस्टिया करेक्टिव सर्जरी करते हैं या एब्डोमिनोप्लास्टी के प्रोसीजर्स में हेल्प लेते हैं। आर्म्स में भी कर सकते हैं, जांघों पे भी कर सकते हैं। तो इस आ, में हम BODY TITE का जो प्रोब है उसको इस्तेमाल करते हैं। NECK TITE को इस्तेमाल किया जाता है गर्दन के रिंकल्स को करेक्ट करने के लिए और टाइट करने के लिए। FACE TITE को हम यूज़ करते हैं फेशियल रिजुविनेशन के लिए, फेशियल रिंकल्स को करेक्ट करने के लिए, प्रोमिनेंट नेजोलेबियल फोल्ड्स को ठीक करने के लिए और चेहरे की झुर्रियों को करेक्ट करने के लिए। और accutite जो इसका सबसे छोटा प्रोब होता है उसको हम यूज़ करते हैं आँखों के चारों तरफ, जिसमें हम रेडियो फ्रीक्वेंसी ब्लेफरोप्लास्टी कर सकते हैं, जिसमें बड़ा ऑपरेशन नहीं होता, हम चमड़ी को चीरा नहीं लगाते, लेकिन अपर आईलिड और लोअर आईलिड, ऊपर की पलकें और नीचे की पलकों को हम सुधार सकते हैं। ये चार प्रोब्स जो होते हैं इनमें साइजेस का अंतर होता है और उनकी एफिशिएंसी का अंतर होता है। तो FACE TITE को, NECK TITE को और BODY TITE को इस्तेमाल करना उसके नाम से ही क्लियर हो जाता है कि ये कहाँ इस्तेमाल होते हैं। लेकिन accutite एक ऐसा डिवाइस है जिसको जो बहुत महीन होता है, इसको हम आँखों के चारों तरफ, नाक के आसपास, छोटे छोटे एरियाज़ को करेक्ट करने के लिए, जहाँ पे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स हैं उनको ठीक करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। ये एडवांटेजेस इसके ये होते हैं कि बहुत ही सेफ टेक्निक है, क्योंकि इसके अंदर बाहर का टेम्परेचर भी मॉनिटर होता है, अंदर का टेम्परेचर भी मॉनिटर होता है। बाहर मतलब त्वचा के ऊपर का टेम्परेचर और अंदर मतलब त्वचा के नीचे का टेम्परेचर, दोनों मॉनिटर होते हैं। इसलिए डैमेज होने का, चमड़ी का डैमेज होने का जो डर है वो लगभग लगभग नहीं के बराबर होता है। तो embrace RF के बारे में या इनमोड के बारे में या BODY TITE के बारे में, NECK TITE के बारे में, FACE TITE और ACUTITE के बारे में आपके सवालों के जवाब मुझे उम्मीद है मिल गए होंगे। फिर एक नए सवाल के साथ, जवाब के साथ उपस्थित होऊंगा। नमस्कार।